Hello and welcome to CMC Indore. अभी बिहार में काफ़ी सारी भर्तियां निकल कर आ रही है, तो उन्हीं में से देखो दस हज़ार से भी ज़्यादा पोस्ट के लिए एक भर्ती निकल कर आई है, जिसमें कई सारे अलग अलग डिपार्टमेंट्स के लिए ये भर्ती है। तो इसमें एप्लीकेशन फॉर्म कब से भरे जाने हैं, अदर स्टेट वगैरह को कितना फॉर्म फी देना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें मैं डिटेल में बताऊंगी और पोस्ट के नाम क्या क्या होंगे ये भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। देखो सबसे पहले तो एप्लीकेशन फॉर्म देख लेते हैं। देखो यहाँ पर लिखा है Bihar directorate of land record and survey D L R S, इनकी तरफ से ये भर्ती निकाली गई है। पोस्ट भी बता दूंगी मैं, ठीक है। एप्लीकेशन कब से शुरू होगा, मतलब आप फॉर्म कब से भर सकते हो, तो तेरह अप्रैल दो हज़ार तेईस से आप फॉर्म भर सकते हो। लास्ट डेट एक महीना करीब आपको दिया गया है, बारह मई दो हज़ार तेईस तक आप फॉर्म भर सकते हो। ये लास्ट डेट है, लास्ट डेट तक वेट नहीं करना है, ठीक है। एग्जामिनेशन फी उसी दिन तक आप दे सकते हो। एग्जाम फी भी जो है पेमेंट जो करना है आपको वो भी बारह मई तक आप पे कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि आपने फॉर्म भरने में कोई गलती कर दी है, कोई मिस्टेक कर दी है, तो करेक्शन आप कब तक कर सकते हो, तो अठारह से बीस मई तक आप यहाँ पर करेक्शन कर सकते हो। एग्जाम डेट अभी तक आया नहीं है, एज पर शेड्यूल लिखा हुआ है, आने वाला है, जैसे ही आएगा वो हम बता देंगे आपको। एडमिट कार्ड का भी अभी कुछ भी नहीं बताया गया है। नेक्स्ट है एज लिमिट। देखो पहले तो यहाँ पर पोस्ट देख लो, पोस्ट के नाम देख लो, तब एज लिमिट समझ में आएगा। टोटल दस हजार से भी ज्यादा पोस्ट यहाँ पर है। स्पेशल सर्वे अमीन के लिए जो पोस्ट की संख्या है वो है आठ हज़ार दो सौ चवालीस। इसमें आपको जो पढ़ाई की ज़रूरत है, मतलब आप कितने पढ़े लिखे होगे तो ये पेपर दे पाओगे, इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाओगे, तो यहाँ लिखा हुआ है diploma in civil engineering in any recognised institute in India, मतलब सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना चाहिए किसी भी इंस्टीट्यूट से भारत के। नेक्स्ट है स्पेशल सर्वे क्लर्क, इसकी 744 पोस्ट है। इसके लिए आपको बैचलर डिग्री लेनी होगी किसी भी स्ट्रीम से, मतलब ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट है स्पेशल सर्वे कनुंगो, इसकी 758 पोस्ट है। इसके लिए आपका एजुकेशनल क्राइटेरिया यहाँ पर diploma in civil engineering in any recognised institute in India, साथ में दो साल का एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर होना चाहिए, ये थोड़ा सा अलग दिखा रहा है। नेक्स्ट है special survey assistant settlement officer A S O, इसके लिए टोटल 355 पोस्ट है। इसमें भी थोड़ा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी अलग है। यहाँ पर देखना बीई या बीटेक डिग्री आपकी होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में विथ टू ईयर एक्सपीरियंस। ये चारों पोस्ट है, टोटल पोस्ट यहाँ दे दी गई है। टोटल दस हजार से ज्यादा पोस्ट है, ये मैंने बता दिया। बहुत बड़ी एक वैकेंसी है बिहार के लिए। और साथ में यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं तो एज लिमिट देखो, पोस्ट तो मैंने बता दी, अब यहाँ पर एज लिमिट देखो, अमीन और कनुंगो पोस्ट के लिए एज लिमिट होगी मिनिमम एज अठारह साल, ठीक है, मिनिमम एज होगी अठारह साल।
मिनिमम एज क्लर्क और एएसओ पोस्ट के लिए होगी 21 साल, मतलब 18 और 21 साल यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है। मैक्सिमम एज यहाँ पर 37 इयर्स होगी मेल के लिए और मैक्सिमम एज फीमेल के लिए होगी 40 इयर्स। अब आप लोग ये जानना चाहते होंगे कि भैया फीस कितनी लगेगी, अदर स्टेट का क्या सीन है, तो यहाँ पर देखो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए आठ सौ रुपये फीस लगेगी। अगर दूसरे स्टेट का यानी अदर स्टेट का कोई पर्सन यहाँ पर फॉर्म भर रहा है तो उसके लिए भी आठ सौ रुपये ही फीस लगेगी। एस सी, एस टी और पीएच कैटेगरी के लिए बिल्कुल हाफ लगेगा, मतलब चार सौ रुपये यहाँ पर फीस लगेगी। आई होप आपको ये नोटिफिकेशन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। छोटा सा नोटिफिकेशन है, बहुत ज़्यादा कुछ डिटेल में समझाने के लिए है नहीं। जैसे ही एग्जाम डेट आएगा हम आपको बता देंगे, ठीक है। तो इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.